तो आज हम बनाएंगे आलू बैगन की बहुत स्वादिश्ट मसालेदार सब्जी तो हम सब्जी को बनाएंगे घर के जिंपल मसालों से और यह खाने बहुत ज्यादा स्वादिश्ट लगती हैं तो आप इसे पूरी के साथ पराटे के साथ या फिर चावल के साथ भी खा सकते समय तो चाले फिर बनाना सुरू करते हैं तो इसके लिए मैने थो टंटी है वह भी तो चाही है ने में बाटना पाम ऐन पानी में जुऔो जातें जाते हैं तो सब से पहलाब क्रामा दाली मिहने जाले और पूछे ने मीडियुम को बनाना पर 5000 चुला तो यह तो बनाना तो आप जो भी cooking oil इस्तिमाल करते हो उसमें बना कर सकते हैं तो तेल अच्छा स्वादिश्ट लगता है आलू पेगन की सब्जी में तो इसमें सभी चीजे मिक्स होती है मेथी की दाने सौप जीरा जवाइन वंग्रेला सभी चीजे मिक्स होती है तो इसे अच्छे सचे रखन में लिया है लासन अतरक और हरी मिर्च को मैंने दर दरा सा कूट लिया है तो इस तरीके से अगर आप लाजन को कूट कर इस तरीके से ओल में डाल कर बनाएंगे ना बहुत ज्यादा अच्छा इसका फ्लेवर आता है तो जब अच्छे से थोड़ा फ्राय हो जाए तो इसमे हम डाल लेंगे कटे हुए आलू और आलू को भी हम इस तरीके से ओल में मिक्स करते हुए लहसन के साथ पकाएंगे इससे बहुत यह अच्छा डेवर आता है आलू में इस तरीके से एक बारा बना के जरूर से देखिएगा बहुत ही अच्छी बंती आलू बैगन की सब्जी तो यहां पर आलू को हम एक से दो मिनिट के लिए कोईल में अच्छे से इस तरीके से भून लेंगे इससे कि आलू का जो भी मौईस्ट्य है न वो खत्म जाएगा तो यहां पर देखिए एक से दो मिनिट के लिए मैं अच्छे से भून लिया है और आलू को अच्छे से तौमाटर के तरी रुब द्मीब जते हमाधर, कोड़ना नमक पूरी हमिक्स करिए रुब दिया तो टमाटर के शाए दे्मी हई पूर्ट्व पूर्ड़ के करीब लग दुह भलता है शान रानिव भिलता हलता सरे नमकशी अगतर फोसे सोल आप पार नमकशी को बैसे सार conservative यह गनिया पॉडर तो फ्रेंस घर की बेसिक मसालों से इसे बना के त्यार करेंगे बहुत अच्छी बन के त्यार होगी और साथ इसमें डाल देंगे हम डेट शमशे करीब कास्मीरी डेट चिली पॉडर सभी सुखी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसे हम थोड़ी दर के लिए ढखकर पकने देंगे जिससे कि हमारे टमाटर सॉप्ट हो जाएंगे और साथ में आलू भी सॉप्ट हो जाएंगे तो यहां पर मैंने सब्ची को ढख दिया है और यह देखिए एक मिनिट के बाद मैंने इसे चेक किया है तो टमाटर आप द सोफिगे और आप यहां पे हम ढाल देंगे बैगन ओर बैगन को जलके भी मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंस बैगन को पकने में जादा समय नहीं लगता है यह बहुत जल्दी बैगन को अगतए है जादा पानी पानी से फिक क such तो यह पर favorok रहनां तो यहां के थोड़ी दे पकाया है वैंगान भूल लेंगे जाफ होगा है और अधे हम चलाता भून लेंगे एक दो बार अगर आप आम चुब पॉरर नहीं डालना चाहते है तो आप नहीं डालें लेकिन इसे सब्जी में बहुत अच्छा सा फिलेवर आता है खटा खटा सा और हमने बिल्कुल थोड़ा सा डाला है करम मसाला और इन्हें भी अच्छा से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे सब्ज़े को मिक्स कर लिया है ःव इसे मिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे इन्योख कर भुद हास debugging करीब ज सब्जी कच्छा होंगे अच्छह से अब कर पक जाएंगे कि यहां पर मैंने च stack से muito और यहां पर डुची हमारे क्षे से कुक हो गया है तो और ज्ञादा इसे नहीं पकाएगे नहीं तो बहुत ज्यादा ओवर्पुक हो जाएंगी यहां पर हमारे बैगocado कोड़ें और आलू भी हम चेक कर लेंगे कि अच्छे से पके हैं या नहीं तो यहां पर मालू को चेक कर लेते हैं कि आलू हमारे अच्छे से सॉप्ट होगा हैं तो बस यहां पर हम इतना ही से पकाएंगे इसमें डाल देंगे खरी मिर्च और साथ ही ढाल देंगे थोड़ी सी बारी कट तो आप भी इस तरीके से आलो बैगन की सब्जी को एक बना के जरूर से देखिए गाप बहुत ज्यादा टेश्टी लगती है खाने में इसे आप आराम से खा सकते हैं पूरी के साथ प्राठे के साथ रोटी के साथ खाए या फिर चावल के साथ तो अगर आपको मेरी आलो बै वुआ एक फे भी और आपको इसदेखा नेधा या जो मारी के साथ लगता बना में में इस गहाए दूरी कर प्राथ को बना night के तर आप इसने खंग।